Hello everyone, welcome back to my channel triple seven soul tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए टॉपिक है, अभी यूएस देम पर रीडिंग कर रही हूँ, आपके और आपके पर्सन की लाइफ में क्या हो रहा है, आप दोनों एक दूसरे के लिए क्या सोच रहे हो और आगे चलकर आप दोनों क्या एक्शन लेने वाले हो इस कनेक्शन के लिए, ठीक है। तो ये सारी बातें जानेंगे। तो सबसे पहले जानेंगे आप दोनों की लाइफ में ही क्या हो रहा है, ठीक है। अभी स्टार्ट करते हैं रीडिंग बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए। शुरू करने से पहले गाइस बता दूं कि ये general रीडिंग है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और रीडिंग टाइमलेस भी है, तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। वर्काहोलिक, ये आपकी तरफ से कार्ड है, ये आपके पर्सन की तरफ से है। डेस्टिनी, एक्सेप्टेंस आपकी तरफ से है। ओके, ये कार्ड आया। इम्पेशंस आपके पर्सन की तरफ से है। आइसोलेशन आपकी तरफ से है। चलो ये आप ही की तरफ गिरा है तो इसको लेते हैं। Completion, okay, vanity, insecurity, oh god, perception, abundance. चलो ये दो, ये वाला कार्ड आप दोनों की तरफ से है, ठीक है। ओके, तो सबसे पहले मैं आपकी साइड को एक्सप्लेन करना चाहती हूँ, फिर आपके पर्सन के बारे में जानेंगे, ठीक है। ऐसे ऐसे रख लेते हैं कार्ड्स। गाइस बहुत हार्ड वर्क कर रहे हो आप, आप दिख रहा है आपके एफर्ट्स। इवन आप, मुझे लगता है मल्टीटास्किंग पर्सन हो, मतलब आप एक ही, मतलब आपके अंदर काफ़ी सारी स्किल्स हैं, ठीक है। आप एक ही टाइम पे काफ़ी सारे काम कर भी सकते हो और करना भी चाहते हो, ठीक है। बहुत मेहनत करते हुए दिख रहे हो, लेकिन ऐसा कुछ खास आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है टू बी ऑनेस्ट। और आपने इस चीज़ को पूरी तरीके से एक्सेप्ट कर लिया है, भगवान की मर्जी मानकर, ठीक है। इस तरीके से आपने एक्सेप्ट कर लिया है और एक आइसोलेशन फेज़ में दिख रहे हो आप, बहुत अकेले हो, आप अपने दिल की बात किसी से नहीं कह सकते, आप जो आप चाहते हो कहना, जो आपको बनना है, मतलब अभी डिवाइन ने एक तरीके से आपको आइसोलेशन फेज़ में डाला हुआ है, जो कि आपके लिए सही है, इट्स ओके। कभी-कभी आइसोलेटेड लाइफ जीना भी ठीक होता है, क्योंकि आपको ना पता है, आपको लग रहा होगा आप अकेले हैं, आपको लग रहा होगा कि कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा, कोई, कोई एक्साइटमेंट नहीं है, अकेले एक कमरे में बैठे हुए हैं, पता नहीं भगवान आपको किस नेगेटिविटी से बचा रहे हैं ऐसा करके।
अगर उन्होंने आपको आइसोलेशन फेज़ में डाल दिया गया है, इसका मतलब यही है कि कुछ कुछ नेगेटिव हो सकता है, इसीलिए आपको ऐसे इस फेज़ में डाल दिया है। पता नहीं कितनों की बुरी नज़र से बचा रहे हैं, कुछ बुरा होने से बचा रहे हैं। हर चीज़ में ना पॉजिटिव ढूँढने की कोशिश किया किया करो, क्योंकि देखो कुछ कंप्लीट होने वाला है आपकी लाइफ में, कुछ कंप्लीट हो रहा है। इट मीन्स एक नया सन आपको देखने को मिलेगा आगे। आ, आज आप उदास हैं, कल आप कितने खुश हो जाएँ आपको भी नहीं पता। एक रात ख़त्म हो रही है और दिन की शुरुआत आपके लिए होगी। अभी आपको अंधेरा दिख रहा है बट कल आपके सामने रोशनी होगी, सातों रंग होंगे, ठीक है। और अगर आइसोलेशन फेज़ में आज हो, इट मीन्स कुछ कुछ नेगेटिविटी से, ठीक है, कुछ बुरा होने से बचा रहे हैं डिवाइन आपको। और आपने बहुत मेहनत करी है इस आइसोलेशन फेज़ में और आपने अपनी लाइफ भी एक्सेप्ट कर लिया, बट डिवाइन ने भी तो आपको एक्सेप्ट किया हुआ है। डिवाइन तो ऑल द टाइम देखो एक कवर बनाए रखे हैं, एक देख देख रहे हैं आप, एक लेयर आपके आपके चारों तरफ है। इट मीन्स डिवाइन आपको protection दे रहे हैं, आपको बचा रहे हैं नेगेटिविटी से। आपको लग रहा है, देखो आप उदास हो, आपको लग रहा है पता नहीं मेरे साथ ही क्यों ऐसा होता है, मेरे साथ ही क्यों होता है, बट आप ये सोचिए कि क्या पता इसमें आपकी भलाई है। डिवाइन सब जानते हैं, आप नहीं जानते। तो हर वक्त उनके फैसले पर खुश रहना सीखो, कुछ पॉजिटिव ढूँढने की कोशिश करो, ठीक है। और आगे चलकर तो आपको तो देखो आगे चलकर क्या अभी ब्लेसिंग्स है डिवाइन की, तो आगे भी रह, रहेंगी, क्योंकि आप इंसान अच्छे हैं, इसीलिए मेहनत में बिलीव करते हैं, मेहनत का खाना खाना है, ठीक है। कोई शॉर्टकट नहीं चाहिए, आप अपने एफर्ट्स बराबर लगा रहे हैं तो आपको आपके साथ भगवान हैं, ऑल द टाइम है, ठीक है। आपका जो परसेप्शन है लाइफ को लेकर वेरी गुड है, ठीक है, बहुत अच्छा है। आपका हार्ट चाक्रा सबके लिए ओपन है, आप बहुत अच्छे इंसान हैं। लोग आपको शायद जज करते हो, अरे कुछ भी नहीं कहता है, शांत है, सुन लेता है, कुछ रिएक्शन नहीं, कुछ नहीं। भाई क्यों आप देखो, आप अपनी जगह बिल्कुल ठीक हो, ऐसे लोगों पर एनर्जी क्यों लगानी जिनको सुनना ही नहीं है, ठीक है। तो आप अपनी एनर्जी क्यों वेस्ट करेंगे? आप तो बल्कि स्मार्ट हैं, आप चुप हैं, अपनी एनर्जी बचा रहे हैं, अच्छी जगह लगाएँगे, ठीक है। तो दूसरे दूसरे क्या बोलते हैं सुनो भी मत। जब आपके साथ भगवान का साथ है ना, तो दूसरे क्या बोलते हैं मैटर भी नहीं करना चाहिए आपको, ठीक है। आपका हार्ट बहुत प्योर है, आप अच्छे इंसान हैं, और शायद आपके पर्सन को ये बात आप में आपकी बहुत पसंद भी आती होगी। लेकिन आपके पर्सन थोड़े अभी मुझे लगता है रेस्टलेस हैं, पेशेंस नहीं रख पा रहे हैं। डिवाइन इनसे थोड़ा नाराज़ दिख रहे हैं मुझे आपके पर्सन से। आप देख रहे हैं भगवान कैसे देख रहे हैं इनको, जज कर रहे हैं, क्योंकि इम्पेशेंट हो रहे हैं, इनको हर चीज़ अभी चाहिए, ठीक है। ऐसा तो भाई पॉसिबल नहीं हो सकता। और जब इनको नहीं मिलती वो चीज़ चीज़ें तो ये इनसिक्योर फील करते हैं, डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, ठीक है, इस तरीके से। बहुत पार्टी कर रहे हैं, बहुत फ्रेंड्स के साथ मतलब बाहर आउटिंग कर रहे हैं, तो इस चीज़ से इनको भी निकलना होगा, इनको एंटी सोशल बनना पड़ेगा। मतलब बन, बात करो बट लिमिट में। अभी इनको अपनी डेस्टिनी पर काम करना है, मीन्स अपने लिए कुछ क्रिएट करना है। और ये एक तो इम्पेशेंट हो रहे हैं कि जल्द से जल्द मिल जाए, दूसरा ये अपने दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करते हैं जो कि नहीं है सही, ठीक है। इनको अभी इनसे थोड़ा अलग दूर जाने की ज़रूरत है, तभी ये इनसिक्योरिटी भी हटेगी, तभी ये पेशेंस रख पाएंगे। क्योंकि जितनों से मिल रहे हैं ना, तो ये ये देख रहे हैं अरे इसके पास भी ये चीज़ चीज़ें हैं, इसके पास ये सक्सेस है, ये अचीव इसने कर लिया, मैं भी तो इन्हीं की एज का हूँ, मुझे क्यों नहीं मिली अभी तक। तो ये इन ये इनसिक्योरिटी क्रिएट कर रहा है आपके पर्सन की लाइफ में। तो ये कुछ ऐसा, मतलब अभी आपके पर्सन ना मुझे राइट ट्रैक पर नहीं दिख रहे हैं, ये राइट पाथ पर नहीं है, बट आप हैं, ठीक है, आप बिल्कुल सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। बट आपके पर्सन, अब देखो जितनी गलतियां करेंगे सीखेंगे भी, ऐसे ही तो हीलिंग होती है, गलतियां कर कर ही सीखता है इंसान। तो ये जो कर रहे हैं ये भी एक प्रोसेस ही है, और आगे चलकर इनको रियलाइज़ हो जाएगा कि ये जो भी कर रहे हैं इनको थोड़ा डायरेक्शन चेंज करने की ज़रूरत है, ठीक है। ये चीज़ें दिख रही हैं। लेट्स सी कि दोनों एक दूसरे के लिए क्या सोच रहे हो, अब ये देख लेते हैं जल्दी से। Let your friends help you. हो सकता है आप सोच रहे हो कि कुछ फ्रेंड्स, फ्रेंड्स मिलकर आप दोनों का, आप दोनों का कम्युनिकेशन स्टार्ट करवा दें, कॉन्वर्जेशन स्टार्ट करवा दें। कीप एन ओपन माइंड। आप दोनों को इस टाइम ना थोड़ा ओपन माइंड रहना पड़ेगा। आप दोनों अभी बहुत अलग सोच रहे हो अपनी अपनी लाइफ में, ठीक है, तो बहुत ओपन माइंड रहना पड़ेगा। ओ God, forgiving and learning and give your relationship a chance. दोनों सोच रहे हो कि चांस तो देखो देना ही है आगे, इस सेपरेशन को ख़त्म करना है, चांस देना है इस कनेक्शन को, ठीक है। ये सेपरेशन ख़त्म हो जाएगा, डोंट वरी, बट आपको थोड़ा सा अपनी डेस्टिनी पर भरोसा रखना पड़ेगा, ठीक है, और थोड़ा पेशेंस भी रखना पड़ सकता है। बट आप दोनों देखो एक दूसरे के लिए सोचते तो अच्छा ही हो, अच्छा ही सोचते हो और अच्छा ही करोगे भी, लेकिन अभी ना आपको ना कुछ लेसन पेंडिंग है गाइज, जैसे कि forgiving and learning. As you release and heal the past, you, you experience more love in your pre-, uh, present moments. यानी कि अभी भी ना आपको कुछ रिलीज़ करने की ज़रूरत है। पास्ट में जो भी बुरा हो चुका है या जो भी आपने बुरा देखा है, आप उसको भूल कर आगे बढ़िए, एक्सपीरियंस अपने साथ लेके चलें, बट जो हो गया है उसको अब भुलाने की कोशिश करें, क्योंकि आप पास्ट को चेंज नहीं कर सकते हो। कुछ इस तरह का दिख रहा है, बट अभी सेपरेशन में हो, लेकिन आप दोनों मुझे आगे यही सोचते हुए दिख रहे हो कि आगे चांस देना है, या दुआ कर रहे हो कि भगवान आपको चांस दें कि आप दोनों एक दूसरे से बात करें आगे चलकर, ठीक है। इस तरीके से मुझे दिख रहा है यहाँ पर सिनेरियो। लेट्स सी एंजल आपको क्या आंसर देंगे। कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो मैं एक आपके लिए निकालूंगी कार्ड और एक आपके पार्टनर के लिए। तो जो भी क्वेश्चन आपको अपने लिए पूछना है पूछ सकते हो, अपने पार्टनर के लिए पूछना है पूछ सकते हो। पहले आपके लिए पूछ रहे हैं, ठीक है? क्या आपको आंसर मिलेगा? आपके लिए रिकवरी का कार्ड है। देखो, या तो रिकवरी हो रही है या आप अपनी रिकवरी पर ही focus करें, ठीक है, और रिलैक्स होकर रिकवरी पर focus करें। और गाइज आप तो focus कर ही रहे हैं, वर्काहॉलिक का कार्ड है, it means आप तो बहुत मेहनत कर रहे हैं, रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं चीज़ों को। और आपके पार्टनर के लिए क्या एंजल आंसर देंगे? कुछ पूछना है पर्सन के लिए तो पूछ सकते हैं। पीसफुल रेजोल्यूशन, आउटकम तो देखो अच्छा ही आएगा। असर्टिव रहें इस, इस टाइम, आप दोनों ही असर्टिव रहें। और पीसफुल रेजोल्यूशन का मतलब है कि आगे चलकर जो भी आउटकम मिलेगा वो अच्छा ही मिल रहा है आपको, ठीक है। तो इतना ज़्यादा टेंशन ना लें, आप बहुत अच्छे ट्रैक पर हो, आपके पर्सन को अच्छे ट्रैक पर आना है। That is why ना थोड़ा डिले है या सेपरेशन फेज अभी थोड़ा सा चलेगा, लेकिन आगे चलकर आप दोनों ही मुझे रिकन्सिलिएशन के बारे में सोचते हुए दिख रहे हो और वो अच्छी बात है। आगे चलकर सब कुछ ठीक हो जाएगा, ठीक है। ऐसा ही सोचकर मैनिफेस्ट करते रहें और आगे बढ़ते रहें। Okay, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। तो अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।